मेरे भाई की शादी के रात मैंने कमरे में कैमरा लगा दिया ताकि भाई के फिल्म देख सकूँ जैसे ही भाई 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 के पास आया मेरी चीक निकल गई भाई ने तो भाई के साथ पूरी रात रहे थे और मैं खामोशी से कैमरे में आया और मैंने अपना लैपटॉप नि पल थे जिने मैं देखने के लिए बेताब था और उन पलों की वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए भी तयार था कि अचानक मैंने लैपटॉप पर भावी को भाई के साथ कुछ ऐसी हरकत करते हुए देखा कि मैं सब कुछ छोड़ छाड़ कर भाई और भावी के कमरे की तरफ भावी भाई का वैसे तो सब कुछ ठीक था पूरे घर वाले खुश थे क्योंकि मेरे बड़े भाई की शादी थी लेकिन अगर इस घर में कोई खुश नहीं था तो वे मैं था मैं अपनी परेशानी को छुपानी की बहुत कोशिस कर रहा था लेकिन मैं खुद बेखुद चिचड़ा हो रहा था और मैं बिना वज़ेचीजों की तोड़ फोड़ कर रहा था लेकिन मेरी इस तोड़फोड का कोई भी फायदा नहीं हुआ और फालतू में मैंने अपने ही कमरे का नुकसान किया था बाहर तक मेरी कोई आवाज ही नहीं जा रही थी क्योंकि बाहर तो बहुत हंगामा था मेरे बड़े भाई की शादी को लेकर और पूरा खांदान इकटा था काफी दिनों से हमारे घर में किसी का ध्यान मुझ पर नहीं था सब ध्यान मेरे बड़े भाई पर था और पूरे घर में उन्हीं की बाते चल रही थी मेरे बड़े भाई से मुझे सुरू से नफरत थी ना जाने क्यों ये नफरत इतनी होनी नहीं चाहिए थी वे मेरा सगा भाई था लेकिन फिर मुझे अच्छा नहीं लगता था अपने गुस्सी की वज़े से इस घर में मेरे बड़े भाई की सुनी जाती थी जो वे बोलता था घर में वही होता था मेरे बड़े भाई का आखरी आउडर होता था और हम सब घर वालों को इस आउडर को पूरा करना होता था अगर कहा जाए कि मा बाबा को अपनी उलाद में सबसे जादा मेरे बड़े भाई से महौपत थी तो ये कहना गलत नहीं होगा हाला कि मैं छोटा बेटा था और छोटा बेटा लाडला होता है लेकिन यहां तो गंगा उल्टी ही बह रही थी शुरू से बड़े भाई को ही एहमियत दी जाती थी लेकिन आज उनकी शादी की वज़े से कुछ जादा ही एहमियत उन्हें मिल रही थी और ये मुझे से बरदास नहीं हो रहा था उन्हें सिर्फ एहमियत ही नहीं मिल रही थी बलकि उन्हें मेरे बच्चपन की महौपत भी मिल रही थी जिससे मैं अपने बच्पन से बहुत जादा चाहा था बहुत जादा प्यार किया था उसका नाम मीरा था मीरा मुझे सुरू से पसंद थी और बड़े होकर ये पसंद बहुत जादा प्यार में बदल गई और प्यार में जुनून इक्स की सूरत ले ली और जब प्यार और चागल ही होता जा रहा था पिछले महीने बहुत की खुशी के दिन गुजरे थे मेरे घर में कहीं जाने की जो रोा सो रोजसी तैयारियां चल रही थी उन्से कहा कि आप कहा जा रही हैं तो उन्होंने कहा कि मैं मीरा के लिए अपने बेटे हाथ मांगने जा रही हूँ ये बात उन्होंने मेरे गाल पर अपने हाथ से प्यार कटते हुए कहा तो मैं खुश हो गया और मुझे लगा कि मेरी मा मेरा रिस्ता मीरा के लिए लेकर जा रही है मैं समझ के मेरे बाबा मेरा रिस्ता लेकर गए है मीरा के घर लेकिन मेरे सर पर धमाका तब हुआ जब मुझे मालुम हुआ की मीरा से मेरी नहीं मेरे बड़े भाई का रिस्ता तै हुआ है तो मैं अपनी मा के पास गया और मैंने उनसे कहा की आपने ये क्या कर दिया है मैं मीरा से प्यार करता हूँ और आपने मेरे प्यार को मेरे भाई के हवाले कर दिया मैं तो समझा कि आप मेरे लिए रिस्ते की बात करने जा रही है मेरी बास सुनकर मेरी माने एक जोड़दार थपड मेरे मूपर मारा मुझे बुलकुल भी इसकी उमेद नहीं थी मेरी माने कहा की शरम करो वे तुम्हारे भाई की होने वाली बीवी है तुम्हारे भाई ने उसे पशंद किया है और अब वे तुम्हारी भाबी बनने जा रही है और तुम इसके लिए इस तरह के गंदे लवज इस्तमाल कर रहे हो तुम्हें सोचना भी नहीं चाहिए मीरा के बारे में अब क्यूंकि वे तुम्हारी भावी बनने वाली है ये मेरी मा की तरफ से पड़ा हुआ थपड नहीं था ये थपड तो जैसे किसमत ने मुझे मारा था इस थपड के पड़ने के बाद मैं गुस्से में आ गया और मुझे कुछ समझ में नहीं आया मैं क्या करूँ म कोई फरक ही नहीं पड़ा था मेरे मा बाप मुझे नराज थे और अभी तो बड़े भाई को मालूम भी नहीं था कि मैं किस बात पर नराज हूँ कुछ दिन सडकों की ठोकरे खाने के बाद मजबूरन मुझे घर वापस आना पड़ा क्योंकि मेरे पास रहने के लिए ठिका नहीं था और मुझे अपने कमरे के बगेर नीन ही नहीं आती थी लेकिन अफसोस इस बात का था कि किसी को मेरी फिक्र ही नहीं थी हर कोई भाई की खुशी मनाने में बिजी था और पूरा घर ऐसे सजा चुका था जैसे शादी वाले घर होते हैं मैं तो जैसे अंगारों में जल रहा था और मैंने फैसला कर लिया था कि मेरे भाई की शादी को बर्बाद करके रहूंगा पहले तो ये शादी होने ही नहीं दूंगा और अगर ये शादी गलती से हो भी गई तो इसे काम्याब नहीं होने दूंगा इसी मकसद के लिए मैंने मीरा को फोन किया और उससे मिलने को कहा तो उसने कहा कि वे मुझे नहीं मिलना चाहती मैंने उसे कहा कि मैं उससे मुहपत करता हूँ उससे शादी करना चाहता हूँ वे भाई से शादी करने से मना कर दे लेकिन जवाब में मीरा ने मुझे जो कहा उसे सुनकर मेरे होश उड़ गए मीरा ने कहा तुम्हा खुश हूँ इस रिस्ते से और तुम हो क्या अपने बड़े भाई के आगे दिन रात अवारा गिर्दी करना तुम्हारा काम है ना तुम पढ़ाई कर सके ना कोई मेहनत करते हो और बात करते हो मुझसे शादी करने की मुझ जैसी लड़की से शादी करने के लिए तुम्हें पहले मेरे लायक बनना पड़ेगा लेकिन अफसोस की अब तुम्हारी किसी महनत का कोई फायदा नहीं है अब वक्त गुजर चुका है हाँ अगर ये रिस्ता तै होने से पहले तुम महनत करते अपने पैरों पर खड़े हो जाते तो मैं तुम्हारे प्यार को अपना लेती ले मैं जो पहले से अंगारों में जल रहा था मीरा की दिल रुला देने वाली बातों ने मुझे जखमी कर दिया था और मैं बुलकुल तूट सा गया था अगर उसे मना ही करना था तो वे सही से मना कर सकती थी लेकिन उसने तो मेरी तोहीन की थी मेरी बेज़ती की थी अगर वे मेरी बेजती के बगेर मना करती तो शायद मैं मान जाता लेकिन जिन लफजों में उसने मुझे मना किया था वे मना करना नहीं वे उसने मुझे तुदकारा था और मेरी बेजती की थी मैं वे भूल नहीं पा रहा था और मेरी हालात ऐसी थी की काटे तो बदन में खून ना नि फिर मुझे एक प्लैन सुझा जितनी तकलीफ मुझे मिल रही है मैं इससे कई जादा तकलीफ अपने भाई मीरा और सब घरवालों को देना जाता था मैं चुब बैटने वाला नहीं था मैं फॉरन से मार्किट गया और वहां से एक ऐसा कैमरा लेकर आया जो बहुती एडवां कैमरा था शादी का दिन है तो सब घर वाले शादी में चले गए पहले मैं भी शादी में गया और जल्दी से नजरी बचा कर वहां से वापस आ गया फूरा घर खाली था मेरे भाई के कमरे का दरवाजा खुला हुआ था वे कमरा फूलों की से सजा हुआ था और हर तरफ बहुत चेक करने के बाद बैट से बहुत पाज एक जगह पर फिट कर दिया था, कैमरा बहुत ही छोटा था, जो किसी की ध्यान में भी नहीं आ सकता था, शायद बहुत ध्यान देने के बाद भी किसी को नजर आने से रहा, भाई और मीरा तो आज की रात प्यार भरे लम्हों म खो गए होंगे, उन्हें तो पता भी नहीं होगा इस कैमरे को, ब्लू तुट के जरीए मैं अपने लैप्टॉप से कनेक्ट कर दिया था, अपना ये कारनामा करने के बाद मैं दुबारा से मेरिज हॉल में गया जहां पर बहुत धूमधाम थी, मैं धूमधाम देखने हरग जिज नहीं गया था, मैं तो सिर्फ इसलिए गया था कि कहीं किसी को मुझे बशक ना हो जाए, मेरे ना होने से, और वे लोग मुझे ढूरने घर तक ना आ जाएं, और सब को पता ना चल जाए कि मैं क्या कर रहा हूं, अब मेरे अंदर थोड़ा सुकून आ गया था, थोड जोनों का मजा खराब करने के लिए मेरे पास कोई तो प्लैन मौझूद है, जिस पर मैं मजे करूंगा और आगे की जिनकी मैं मीरा को ब्लैक मेल भी कर सकता हूं, मैंने सोचा था कि शादी की रात की ये वीडियो मीरा को दिखा कर इसे दिमागी तकलीफ दूँगा और इसक रिस्ता बनाएं, वरना मैं इसकी वीडियो इंटरनेट पर वायल कर दूँगा, ना जाने मेरे दिमाग में इतने सारे गंदे ख्याल कहां से आ गए थे, ना मेरी परवरिस ऐसी थी, ना मेरा खांदान ऐसा था, इस स्टेज पर दुलहा दुलहन की रूप में बैठे हुए अपने भाई और उसके साथ बैठी, अपने प्यार को देख कर तो मेरी हालत पूरी तरीके से खराब होने लगी थी, मुझसे बरदास नहीं हो रहा था, लेकिन जो भी था, मैंने उनकी खुशियों को बरबाद करने का सोच लिया था, शादी पूरी हो चुकी थी, और विद सर्प्राइस देना चाहता था, कि मैं उनकी खुशी में खुश हूँ, और वे ये सर्प्राइस देखकर हैरत में पढ़ गए थे, क्योंकि जैसे ही उन दोनों ने गाड़ी से नीचे कदम रखा, वहां से लेकर उनके कमरे तक मैं फूल ही फूल बिच्छा रखे थे, मैंने कहा कि मैं उनकी खुशी में खुश हूँ, और मैंने अपना दिल साफ कर लिया है, मेरी बास सुनकर वे दोनों मुस्कुरा लिये, और भाई ने मेरे सर पर प्यार से हाथ फेरा, वे दोनों हलके से चलते हुए, अपने कमरे तक आए, और छोटी मोटी रस्मों के बाद मीरा क को मेरी बेहनों ने उसके कमरे में पहुचा दिया, मैं भी जल्दी से अपने कमरे में चला गया और लाइट बन करके, कमरे का दरौजा लॉक किया और फॉरन से अपना लैप्टॉप आउन किया, जहां पर मैं उनकी शादी की रात को देख सकता था, मैंने देखा कि मीरा अक कहते हैं जलन का यही ख्याल होता है कि जो चीज दूसरे के पास है वे हमें मिल जाए और अगर वे हमें नहीं मिल सकती तो दूसरे की भी नहीं होनी चाहिए। हरकत का पता तो नहीं चला फिर मैंने देखा कि वे सोफे के सामने पड़े हुए टेवल पर रखा जख के पास आई और पानी पीने लगी तो मुझे थोड़ा सुकून मिला कि वे प्यास की वज़े से उठी थी थी थोड़ी देर बाद बैठने के बाद वे फिर से अपने गई वे भाई का इंतिजार कर रही थी और भाई भी थोड़ी देर बाद कमरे में आया तो मेरी तो जैसे ही रू जलकर राक हो गई थी ये मंज़र देखकर भाई मीरा के करीब आकर बैठकर और वे इससे कुछ बाते कर रहे थे यकीनन वे इसकी खुपसूरती की तारीफ कर था उन लमों को तो मैं सोच भी नहीं सकता था और मैं वे लम्हें देखने के लिए तयार था लेकिन अचानक ही कुछ ऐसा हो गया जिसे देखकर मेरे सरबर आसमान गिर गया मैं भाई और भाई के कमरे की तरब भागा और जोड़ जोड़ से उनका दरवाजा बजाने लगा मा पूछने लगी कि तुम क्यूं उनको डिस्टरब कर रहे हो तो मैंने अपनी मा से कहा कि वे लड़की भाई को जान से माणने लगी है जल्दी दरवाजा खोलो मेरी मा ने कहा तुम बे फिजूल की बाते कर रहे हो आज उनकी शादी की पहली रात है और वे खुश है और तुम बिना वजए उनकी खुशियों को मिट्टी में मिलाने के लिए इस तरीके से हरकते कर रहे हो मैं जानती हूँ तुम्हें मीरा पसंद थी लेकिन अव्वे तुम्हारी भावी है क्यों तुम इस तरीके से मुझे सब के सामने सर्मिंदा कर रहे हो अभी महमान घर पर है अगर महमानों को ये बात पता चलेगी तो कितना वुरा होगा मैंने एक मा से कहा कि ये वक्त बातों का नहीं है अगर उन्हें भाई की जान बचानी है तो उन्हें दर्वाजा हर हाल में खोलना होगा मेरी मा को जब मेरी बातों पर यकीन नहीं आया तो मैंने छोटी बहन को कहा वे जल्दी से चाभी ले आई मेरी बहन ने मुझे दर्वाजा खोलने से रोकना चाहा मैंने कहा कि अगर वे लोग वाकई में अंदर खुछ हैं तो दर्वाजा खोल देते लेकिन इतनी देर से दर्वाजा बजाने पर जब दर्वाजा नहीं खुला तो इसका मतलब की मैं सच बोल रहा हूँ अंदर भाई की जान को खत्रा है अब लग रहा था कि मेरी मा को भी थोड़ा थोड़ा मेरी बातों पर विश्वास आने लगा था और जैसे ही दर्वाजा खुला तो सामने का मंजर देख कर हम सब हैरान रह गए मेरा भाई जमीन पर फर्स पर पड़ा था और उसके सर से खून बह रहा था और मीरा के हाथ पर बंदूग थी और उसने मेरे भाई को गोली तो नहीं मारी थी लेकिन उसने शायद वही बंदूग मेरे भाई के सर पर मारी थी जिसकी वज़े से वे भ्योश हो गए थे और उनके सर से थोड़ा सा खून बह रहा था ये मनजर देखकर तो सब परिशान हो गए फॉरन से भाई को अस्पताल लेकर जाने लगे लेकिन मेरे बाबा ने डॉक्टर को घर पर ही बुलाने का फैसला कर लिया था वरना बहुत बदनामी होने वाली थी थोड़ी देर में डॉक्टर आ गया तो देखा की मेरा भाई ठीक है उसको होश में लाने की कोशिस कर रहे थे सब मीरा को छोड़कर फिलहाल भाई की जान बचाने में बिजी थे या भाई की तबियत थोड़ी समली तो मेरी मा मीरा के तरब बढ़ी और बोली तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे बेटे के साथ ये सब करने की माने कहा की मैं क की जान लेने की कोशिस की मैं तुम्हें पुलीस की हवाले भी कर सकती हूँ अगर मुझे अपने परिवार की इज़त का ख्याल ना होता तो मीरा सर जुका कर मेरी मा की बात सुन रही थी इतने में मेरे भाई को होश आ गया मेरा भाई अपने आपको समालते हुए खड़ा कि क्यूं इसने भाई पर हमला किया सम मीरा से सवाल कर रहे थे लेकिन मीरा तो ऐसे सर जुकाए बैठी थी की जिसको ना अपने इस हरकत पर सरमिंदगी थी और ना ही इसके पास सब सवालों के जवाब थे मेरी माने कहा कि मुझे परिवार की इज़त से ज़ादा अपने बेटे की जान प्यारी है और बहतर इसी में है कि इस लड़की को जेल की सलाखों के पीछे भेज दो इससे पहले की ये मेरे घर को बरबाद कर दे मुझे परवा नहीं है किसी भी चीज़ की अभी पूलीस को करती हूं मेरी माने अपना मुबाइल उठाया तो मीरा चीक पड़ी और कहने लगी कि ये सब मैंने आपके परिवार की इज़त बचाने के लिए ही किया है अगर मैं ये सब ना करती तो आज आप किसी को मुझे दिखाने के काबिल नहीं रहते और आपका सारा परिवार जली कि आज बरबाद हो जाती मेरी नजर पानी पीते वकिस कमरे में लगे इस खूफिय कैमरे पर ना पढ़ती तो ऐसा कहकर मीरा जोर से उठी और वहां जहां मैंने कैमरा फिट किया था उसने वहां से कैमरा खीच कर उतारा और सब के सामने फेक दिया सब घर वाले कैमरे को दे देखा और कहा कि क्या तुमने ये हरकत की है बहुत सारे लोग शादी की पहली रात को यादगार बनाने के लिए वीडियो बनाते हैं क्या ये तुम्हारी हरकत है बाबा की बात सुनकर भाई को गुस्सा आ गया और उसने कहा कि उसने ये सब नहीं किया है और इसके बारे मे कुछ भी नहीं मालुम है इसे और ना ही किसी ऐसी परवरिस है कि इस तरह की हरकते करें मेरी तो ये हालत थी की दिल कर रहा था कि चिता जमीन में घर जाओं और ना जाने कहां से मीरा को ये खबर हो गई और कैसे इसकी नजर इस कैमरे तक पहुँच गई लेकिन अभी तक ये किसने किया था अभी तक मेरा नाम नहीं आया था लेकिन अगले ही पल मेरा ने चिलाते हुए उंगली मेरी तरफ कर दी और मेरा नाम लेते हुए कहा कि आपका ये बत्तमीज बेटा है जिसने गिरी हुई हरकत की है ये इसी का काम है और मैं जल्दी ही समझ गई थी कि ये हमा के लually गायब हो गया था और काफी देर तक गायब रहा और फिर अचानक से वापस आ गया था शायद किसी ने ये बात नोट नहीं की थी लेकिन मैंने ये बात नोट कर ली थी और मैं समझ गई थी कि ये अपनी यही कार्य को अंजाम देने के लिए घर आया था मैं डर तो बहुत रहा था लेकिन मैंने मीरा पर गुसा करते हुए कहा कि तुम जूट बोल रही हो, मुझ पर जूटा इंजाम लगा रही हो तुम्हारे पास क्या सबूत है कि ये सम मैंने किया है मेरी बात पर मीरा ने कहा कि आए आप सम मेरे साथ इसके कमरे में चलते हैं, सब दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा मीरा काफी, रफतार से मेरे कमरे की तरब बढ़ गई और उसके पीछे मेरे बाबा भी आने लगे और मेरी तो जैसे दुनिया ही बरबाद होने जा रही थी क्योंकि कमरे में मेरा लैप्टॉप खुला पड़ा था मैंने उसका रास्ता रोकना चाहा लेकिन वे लोग नहीं रुके और मेरा तेजी से मेरे कमरे में चली आई जहां लैप्टॉप को खुला देखकर सब हैरत में पड़ गए जहां पर भाई के कमरे की तस्वीर थी सबसे पहला तमाचा मेरे बाबा की तरफ से मुझे पड़ा था और फिर मेरी माने भी मुझे थपड मारा और फिर वे दोनों मुझे मारते ही रहे और मुझे बचाने वाला कोई नहीं था मेरे सब घर वाले मेरा तमासा देख रहे थे और शायद सब यही चाहते थे कि मेरे बाबा मुझे जान से मार डाले मेरे बाबा ने कहा कि दिल तो करता है कि तुम्हे जान से मार दे लेकिन तुम मेरी उलाद है काश की तुम मेरे बेटे ना होते तो इस वक्त जिन्दा ना होते मेरे बाबा की बास सुनकर मीरा चीक पड़ी कि क्या मैं किसी की बेटी नहीं हूँ क्या मैं आपकी और अपने माबापकी और आपके बेटे की इज़त नहीं हूँ जिसको ये खाक में मिलाने जा रहा था और अभी आप उसको माफ करने के लिए तयार है मीरा की बात पर मेरे बाबा खामोश हो गए थे इसी सिच्वेशन पैदा हो गई थी कि किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा था और मेरी ऐसी हालत थी कि मैं अब जिन्दा नहीं रह सकता था मैं फोन से भाई के कमरे की तरब भागा मेरे पीछे कोई नहीं आया लेकिन मेरी बहन आ गई वे समझ गई थी कि मैं क्या करने जा रहा हूं मीरा के हाथ में थोड़ी देर पहले जो बंदूग थी उसको मैंने उठा और अपनी कनपटी पर रखा और एक जोड़दार मेरे लिए अब जिन्दकी का कोई मतलब नहीं है मैं शैतान कावे में आ गया था लेकिन मुझे नहीं मालुम था कि मैं अपने ही घर वालों की नजर में गिर जाओंगा मुझे पता है आप सब लोग मुझे माफ नहीं करेंगे लेकिन मैं अब इस सरमिंदकी के साथ सारी जि की जिन्दा नहीं रह सकता हूँ बहतर इसी में है कि मुझे मर जाने दें बहुत मुस्किल से मैंने कुछ रिस्तेदारों ने मुझे रोका भाई शायद मीरा को हर बात बताया करते थे उनकी फोन पर बात होती थी और भाई ने ये भी पताया था कि उनकी साइड टेवल पर बंदूग पड़ी होती है इसे लिए मीरा ने भाई को गोली तो नहीं मारी लेकिन जान पूच कर उनके सर पर हमला किया वे भी थोड़ा सा था कि मैं ये देखकर फॉरण से वहां से आ जाओ जब मैं वीडियो देख रहा था तो मीरा ने भाई की कनपटी पर बंदूग ता और कुछ दिन यूही गुजर गए मेरा एक कजन हर वक्त मेरे साथ रहता था कि कहीं मैं अपने आपको जान से ना मार दूँ फिर मेरे किसी कजन ने मुझे कहा कि तुमसे गलती हो गई है लेकिन अब यही सही है कि तुम ये सहर छोड़कर चले जाओ खुद खुशी परिश खुशी कर ली तो सीधा नर्ख में चले जाओगे वे कहते हैं न कि आप ये सोचते हैं कि मर जाएंगे मर के भी चैन ना पाएंगे तो किधर जाएंगे और तुम यहां से भागने के लिए इस जहां से तो जाना चाहते हो लेकिन अगले जहां का सामना कैसे करोगे बहतर अपने पापों की माफी मांगो, हो सकता है कि वे तुम्हारे लिए अच्छा साबित हो, यकीनًا मैं बाहर मुल्क चला गया और आज इस किस्ते को दो साल हो चुके हैं, और दो साल में से अमेरिका में हूँ, और मेरा घरवालों से कोई कनेक्ट नहीं है, मैं किसी के साथ कनेक् क्योंकि मुझ में अब हिम्मत नहीं है कि मैं अपने घर वालों का सामना कर सकूँ धन्यवाद दोस्तों आपको हमारी कहानी कैसी लगी हमें नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी रह जरूर बताईएगा और हमारे चैनल वानी वह इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भू आपको लें